क्योंकि ये हमारी कर्म भूमि है। तब तक बरबीघा के लिए यहाँ के विकास के लिए और जब तक हम बास घाट नहीं जाएंगे।
बरबीघा कर्मभूमि है हमारी, जब तक बांसघाट नहीं पहुंचते क्षेत्र और क्षेत्रवासियों का सेवा करते रहेंगे। दरअसल बीते दिन आपने सुना होगा कि Nitish Kumar के सामने ही उनके दो करीबी नेता आपस में भिड़ गए। वो करीबी नेता में एक जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh, तो दूसरी ओर बिहार सरकार में मंत्री और Nitish Kumar के बेहद करीबी ashok chaudhary। वजह बरबीघा को लेकर था, क्योंकि लगातार ashok chaudhary बरबीघा का भ्रमण कर रहे हैं, दौरा कर रहे हैं और उनके उस भ्रमण और दौरा से वहां के स्थानीय नेताओं में नाराजगी है। खासतौर पे बरबीघा से सुदर्शन कुमार जो जेडीयू के विधायक हैं, उन्होंने एक नहीं कई बार अपने पार्टी के आलाकमान से यह शिकायत की कि ashok chaudhary आखिर वहां क्यों जा रहे हैं, जब क्षेत्र बरबीघा हमारा है, वहां से विधायक हम हैं, तो फिर उनके जाने की वजह क्या है। इसके पीछे हमारे सूत्र बताते हैं कि ashok chaudhary अपने दामाद के लिए बरबीघा सीट चाहते हैं और इसीलिए वो लगातार बरबीघा का दौरा कर रहे हैं और इस दौरे से पार्टी के अंदर स्थानीय स्तर पर काफ़ी नाराज़गी भी देखने को मिल रही है। और नाराज़गी हो भी क्यों ना, क्योंकि वहाँ के जो विधायक हैं या फिर तमाम जो बड़े नेता हैं उनको दिक्कत होती है, जो दिन रात क्षेत्र में मेहनत कर रहे हैं, और ऐसे में ashok chaudhary उस सीट पर ताल ठोके या तैयारी कर दे तो उनके मंसूबों पर पानी फिर जाता है। और इसी बात को लेकर Nitish Kumar के सामने ही Lalan Singh ने ashok chaudhary को खूब खरी खोटी सुनाई और उन्होंने यहाँ तक ही कह दिया कि आज के बाद आप बरबीघा नहीं जाएंगे, ना तो आपका वो क्षेत्र है और ना ही आप वहाँ के प्रभारी मंत्री हैं। बावजूद ashok chaudhary बरबीघा पहुंचे हैं और उन्होंने Lalan Singh को ओपन Challenge भी कर दिया है। ashok chaudhary ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक वीडियो शेयर किया है। उसके कैप्शन में उन्होंने लिखा है कि बरबीघा कर्मभूमि है हमारी, जब तक शमशान नहीं पहुंचते तब तक इस क्षेत्र का सेवा हम करते रहेंगे। जो बात कही जा रही थी कि ashok chaudhary को Lalan Singh ने न सिर्फ फटकार लगाई बल्कि उन्होंने चेतावनी दे दी थी और कहा कि आज के बाद आप बरबीघा नहीं जाएंगे, आपके बरबीघा जाने से वहां के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो नाराज हो जाते हैं। जो लोग दिन रात पार्टी के लिए मेहनत कर रहे हैं उनके अंदर कई सवाल खड़े हो जाते हैं। जो लोग चुनाव लड़ना चाहते हैं या फिर जो वहाँ से विधायक है उनको दिक्कत हो जाती है। ऐसे में आपका वहाँ जाना कहीं से भी सही नहीं है। जिसके बाद हर तरफ चर्चा हुई कि Lalan Singh और ashok chaudhary आपस में भिड़ गए। Nitish Kumar भी वहीं पर थे, क्योंकि जेडीयू की बैठक Nitish Kumar कर रहे थे। तमाम नेता उस वक्त बैठे हुए थे और उसी बीच Lalan Singh और ashok chaudhary एक दूसरे से भिड़ जाते हैं। हालांकि इन सब चीज़ों के बावजूद ashok chaudhary नहीं माने और ashok chaudhary शुक्रवार को शेखपुरा जिले के दौरे पर पहुंच गए। उन्होंने बरबीघा में अपने कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात करते हुए दो वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया। इसमें उन्होंने लिखा कि बरबीघा हमारी कर्मभूमि है, जब तक बांसघाट यानी शमशान नहीं पहुंचते, क्षेत्र और क्षेत्रवासियों का सेवा करते रहेंगे। उन्होंने जय बरबीघा और जय बिहार भी लिखा। मंत्री ने कहा कि बरबीघा में भरोसा, साथ और अपनापन मिलता है। ashok chaudhary ने बरबीघा दौरे से सियासी गलियारों में चर्चा है। उनके द्वारा सोशल मीडिया पर शेयर किए गए वीडियो को lalan singh को खुली चुनौती के तौर पर देखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि जब पार्टी आला कमान ने, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कड़े शब्दों में जब मना कर दिया तो फिर ashok chaudhary का जाना कहीं ना कहीं कई सवाल खड़े कर दे रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि ashok chaudhary ने पोस्ट कर कैप्शन लिख उन्होंने lalan singh को खुला Challenge किया। क्योंकि अब तक ashok chaudhary जाते थे तो कोई तामझाम नहीं दिखता था, वो स्वागत नहीं दिखती थी। लेकिन इस झगड़े के बाद जब पहली बार ashok chaudhary बरबीघा पहुंचे, उनके कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उनका स्वागत किए। कई वीडियो क्लिप्स सोशल मीडिया पर जारी किए गए, कई कैप्शन लिखे गए, जिसको लेकर भी बड़ा सवाल खड़ा हो गया। और ऐसे में कहा जा रहा है कि जेडीयू के अंदर एक ऐसी परिस्थिति बनी है जहां Nitish Kumar के लिए तय कर पाना बेहद मुश्किल है कि आखिर किसे नाराज किया जाए और किसे खुश किया जाए। दोनों तो अपने ही हैं, दोनों तो करीबी ही हैं। एक बिहार सरकार में वरिष्ठ मंत्री है तो दूसरी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है। बहरहाल आपको क्या लगता है इस विषय को लेकर, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।